Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bihar BEd common entrance test 2022 के ऑनलाइन फॉर्म को आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये नोटिफिकेशन है या फिर इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं, ये आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे Jobrasta डॉट कॉम पर, वहाँ पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे फ्रेंड्स इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अप्लाई करने से पहले सीईटी बीएड 2022 का जो यहाँ पर combined entrance test for BEd 2022 है, इसका नोटिफिकेशन या इंफॉर्मेशन वाउचर को ध्यान से जरूर चेक करें, उसके बाद ही आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है, जहां पर आपको सबसे पहले देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिलता है रजिस्ट्रेशन का, तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए कुछ बेसिक जानकारी फिल करनी है, जिसमें सबसे पहले आप यहाँ पर एंटर करेंगे आपका नाम, तो first name, middle name and last name आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। आपका जो डेट ऑफ बर्थ है तो डेट, मंथ एंड ईयर वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको देना है आपका फादर नेम, तो फादर नेम आप यहाँ एंटर करेंगे, मदर नेम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपकी मेल आईडी का, तो आपको यहाँ पर आपकी जो भी active and valid mail ID है वो आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड आप जैसा चाहें वैसा क्रिएट कर सकते हैं। उसमें आपको एक लेटर, एक नंबर और एक स्पेशल कैरेक्टर आपको रखना होगा। स्पेशल कैरेक्टर का मतलब है जैसे at the rate, star, hash, आपको कोई भी स्पेशल कैरेक्टर उसमें रखना है। तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो पासवर्ड है वो क्रिएट करना है। बस ये ध्यान रखिएगा उसमें फ्रेंड्स नंबर्स होने चाहिए, मतलब जीरो से लेके नौ तक नंबर आप यूज़ कर सकते हैं और उसके अलावा आप स्पेशल कैरेक्टर यूज़ कर सकते हैं। अगर सैंपल के तौर पर बात करें तो मैं यहाँ पर सैंपल के तौर पर जैसे पासवर्ड लिख देते हैं, जैसे यहाँ पर हमने यहाँ पर लेटर्स यूज़ कर लिए, इसके अलावा हमने यहाँ पर नंबर्स यूज़ कर लिए और इसके बाद आप यहाँ पर कोई भी स्पेशल कैरेक्टर लिख सकते हैं, जिसमें फ्रेंड्स आप at the rate, star, hash जो भी लिखना चाहें वो आप लिखेंगे। आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर और जो ये सिक्योरिटी कोड आपको दिया गया है, ये सिक्योरिटी कोड फिल कर कर आप यहाँ से साइन अप कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है, जहां पर देखिए आपको मिलता है एक्टिवेट your account का। तो आपको देखिए कंफर्मेशन ईमेल सेंड किया जाएगा जिसमें एक्टिवेशन लिंक होगा, तो आपके आपकी मेल आईडी को ओपन करना है और उसके बाद अपने अकाउंट को आपको एक्टिवेट कर लेना है। जहां पर फ्रेंड्स आपको देखिए आपकी जो यूजर नेम है वो आपको देना होगा और उसके बाद जो एक्टिवेशन कोड या ओटीपी आपके मेल आईडी पर आई है वो आप डालकर यहां से सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो अकाउंट है वो एक्टिवेट हो जाएगा और लॉगिन आपको करना है मेल आईडी एंड पासवर्ड के साथ, तो आपको साइन इन पर क्लिक करना है।
Email ID और पासवर्ड के साथ आप लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन हो जाएंगे अपने पोर्टल पर और अपने पोर्टल पर लॉगिन होने के बाद आपको माई एप्लीकेशन का एक ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स आपको माई एप्लीकेशन में प्रोग्राम टाइप सेलेक्ट करना होगा, तो बीएड रेगुलर या शिक्षा शास्त्री, आप इनमें से कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको बीएड सेलेक्ट करना है और उसके बाद आप यहाँ से प्रोसीड कर देंगे। प्रोसीड करने के बाद फ्रेंड्स आप प्रोग्राम को ऐड कर देंगे और ऐड होने के बाद अब आपका जो फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा। अब आपकी एप्लीकेंट डिटेल्स यहाँ पर यहाँ पर देखिए आपको कंप्लीट करनी है, तो सभी आपके अभी यहाँ पर इनकम्प्लीट है, तो आप सबसे पहले इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन हो जाएंगे और यहाँ पर होने के बाद देखिए आपके सामने ऑप्शन आता है आपके एप्लीकेंट डिटेल फॉर बीएड का। तो आपको यहाँ पर आपका नाम एंटर करना है, तो आपका जो नाम है वो आप यहाँ लिखेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपका जो नाम है वो आपका यहाँ पर आ जाएगा हिंदी में। तो आपको यहाँ पर कुछ ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ नाम इंग्लिश में लिखना है और उसके बाद स्पेस बटन दबाना है, आपका नाम हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। नहीं होता है तो आप गूगल से भी कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद स्टेट ऑफ डोमिसाइल अगर आपका बिहार है तो आप बिहार सेलेक्ट करेंगे। नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है, आपकी category general, EWS, SC, ST, BC, EWS जो भी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आप दिव्यांग कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं। Type of disability, percentage of disability आप मेंशन करेंगे, नहीं है तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर ऑप्शन है एक्स सर्विसमैन फैमिली से बिलोंग करते हैं तो यस कर सकते हैं और स्पेसिफाई कर सकते हैं आपकी सब कैटेगरी को, और नहीं है तो आप नो करेंगे। माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो आपकी कैटेगरी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। कोई भी पर्सनल आपका जो आइडेंटिफिकेशन कार्ड है, passport, PAN card, voter ID, Aadhaar card आप सेलेक्ट कर सकते हैं और उसका नंबर आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद आपका एड्रेस सेक्शन है, तो आपका जो भी पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे और एड्रेस आपको आपके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर एंटर करना होगा। आपका सिटी टाउन कौन सा है, पोस्ट ऑफिस क्या है, स्टेट कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, पिन कोड क्या है, आपका जो पुलिस स्टेशन लगता है एरिया का वो कौन सा है, आपका कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर है आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। और ये आपका परमानेंट एड्रेस है जहाँ के आपके डॉक्यूमेंट्स हैं। आप आपके डॉक्यूमेंट जहाँ के भी हैं, जिस स्टेट के हैं, उसकी ही जानकारी आपको यहाँ पर मेंशन करनी होगी। ये है आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है आपका प्रेजेंट का एड्रेस, जहाँ पर प्रेजेंट में आप रहते हैं। हो सकता है दोनों ये अलग एड्रेस आपके हों तो आप अलग अलग एंट्री कर दीजिए। अगर ये दोनों सेम है तो आप सेम इस पर क्लिक कर सकते हैं, ये ऑटोमेटिक कॉपी हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप इसे सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आपके फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर का है, तो आपको यहाँ पर फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं और इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर व्हाइट बैकग्राउंड आपको यूज़ करना होगा। ब्लैक पेन से आपको यहाँ पर जो है आपके साइन अपलोड करने हैं और इसके लिए आपको ब्राउज का ऑप्शन दिया गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे, जेपीजी फॉर्मेट में फाइल को अपलोड कर देंगे। फाइल अपलोड होने के बाद फ्रेंड्स जब आपको इसका प्रीव्यू मिल जाएगा, इसके बाद आप सेव एंड प्रोसीड कर सकते हैं। सेव एंड प्रोसीड करने के बाद आपका क्वालिफिकेशन सेक्शन है, तो सबसे पहले टेंथ से आपको स्टार्ट करना होगा। अब यहाँ पर देखिए टेंथ के लिए आपको बोर्ड के नेम मिल जाते हैं, आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका यहाँ पर बोर्ड है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, तो आपको ईयर ऑफ पासिंग दिया गया है, आप अपने अकॉर्डिंग आपका जो भी ईयर ऑफ पासिंग है वो आप सेलेक्ट करेंगे। आपके स्कूल या फिर इंस्टीट्यूट का नाम क्या है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा।
आपका मार्क्स टाइप क्या है, परसेंटेज सिस्टम है, आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। ऑब्टेन मार्क्स आपको देने हैं। इसके बाद आपको देने हैं फुल मार्क्स, मतलब कितने में से कितने नंबर्स आपके आए हैं, आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। ऐसे ही टेन प्लस टू आपने किस बोर्ड से यहाँ पर कंप्लीट किया है तो आपको यहाँ पर सेम बोर्ड की लिस्ट मिल जाती है। आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका बोर्ड है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आपको बोर्ड नहीं मिलता है तो आप अदर सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आपको यहाँ पर देना होगा आपका ईयर ऑफ पासिंग। इसके बाद सेम आपको आपके इंस्टीट्यूशन का या स्कूल का नाम आपको यहाँ पर मेंशन करना है, आपका परसेंटेज सिस्टम और उसके बाद आपको यहाँ पर नंबर्स की एंट्री करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपके ग्रेजुएशन का। तो ग्रेजुएशन में आपने BA, BCom, BSc, BE, BTech जो भी किया हुआ है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पर सेम यूनिवर्सिटीज़ के नेम मिल जाते हैं। आपकी जो भी यूनिवर्सिटी है इस लिस्ट में से वो आप सेलेक्ट कर लीजिए, नहीं है तो सेम आप अदर सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद अपनी यूनिवर्सिटी का नाम, पूरा नाम आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे। मैं अभी क्योंकि सैंपल के तौर पर एंटर कर रहा हूँ तो बेसिक जानकारी फिल कर रहा हूँ, आपकी जो एक्चुअल डाटा है वही आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। ये फिल करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए आपके इंस्टीट्यूशन का नाम देना है। सेम अब आपको यहाँ पर आपके नंबर्स की एंट्री करनी है, तो ये आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग कर देंगे। अगर आप पीजी डिग्री पास आउट हैं तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आप इसे ब्लैंक छोड़ेंगे। Board, university, school, college name आपका देना मैंडेटरी आपका यहाँ पर रहेगा और उसके बाद आप यहाँ से सेव एंड प्रोसीड कर सकते हैं। इसके बाद आपका है नेक्स्ट ऑप्शन जो कि है डॉक्यूमेंट अपलोड का। तो देखिए सेकेंडरी की, हायर सेकेंडरी की, ग्रेजुएशन की मार्कशीट आपको अपलोड करनी है। जेपीजी, पीडीएफ फॉर्मेट में जैसे भी आप इसे करना चाहें वो आप यहां पर कर सकते हैं। इसके अलावा OBC, SC, ST, PH candidate का भी अगर आपसे यहां पर मांगता है सर्टिफिकेट तो वो आपको अपलोड करना होगा। तो आप ब्राउज पर क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करेंगे और यहां पर अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जब आप डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद अपलोड करते हैं तो डॉक्यूमेंट्स आपके अपलोड हो जाएंगे। आप यहाँ से व्यू कर सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ से भी इसे सेव एंड प्रोसीड कर देंगे। नेक्स्ट ऑप्शन है आपके एग्जाम सेंटर का। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो सेंटर देख सकते हैं यहाँ पर आपके अकॉर्डिंग जो सेंटर आप लेना चाहें वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो आपको सेंटर आपके अकॉर्डिंग चूज करने होंगे और उसके बाद आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मिलता है आपका प्रीव्यू सेक्शन। प्रीव्यू सेक्शन को ध्यान से चेक करें। इसका अगर आपको लगता है यहाँ पर कोई गलती है तो आप गो बैक पर जाकर उसे सही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है, सभी डिटेल आपने सही से फिल की है, तो आप इसे कंफर्म एंड सबमिट यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है प्रोसीड टू पेमेंट का। अब आपका यहाँ पर देखिए जब फॉर्म सबमिट हो जाता है तो आप प्रोसीड कर सकते हैं पेमेंट करने के लिए। तो पेमेंट करने के लिए आप सबसे पहले इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके पेमेंट का। तो पेमेंट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसके बाद पेमेंट टाइप पर आपको ऑनलाइन सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप credit card, debit card, net banking जो भी आप ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहें वो ऑप्शन फ्रेंड्स आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद आपको प्रोसीड टू पे का ऑप्शन मिलता है। आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने ऑप्शन आता है पे यूजिंग कार्ड का, तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर स्किप करना है सेव कार्ड पर। अगर आपका कोई कार्ड सेव नहीं है तो यहाँ पर क्योंकि नंबर मैंने सैंपल के तौर पर दिया है तो आपको यहाँ पर अपने कार्ड की डिटेल्स फिल करनी है, जिसमें कार्ड का नाम, कार्ड की जो एक्सपायरी डेट होती है, आपके कार्ड होल्डर नेम दे सकते हैं। अगर ये नहीं, ये नेम नहीं है तो आप चेंज नाम कर लीजिए। इसके बाद सीवीवी नंबर आपको देना है जो कि कार्ड के पीछे लिखा होता है तीन डिजिट का।
इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से पे कर सकते हैं अपनी फीस को। तो फीस आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग जैसे भी करना चाहे वो आप कर सकते हैं और पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद ही आपका फॉर्म फाइनल सबमिट माना जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की Bihar B.Ed CET 2022 का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो friends like, subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.